कि अंदर हम बात कर रहे हैं टेपल के अंदर क्याल्कुलेटेट फील्ड में दिखा था अब मैं तो थोड़ा सा आगे आते हैं और बात करते हैं लॉजिकल ओपरेटर्स की अंदर हम लॉजिकल के बारे में बात करेंगे मैं यहां पर यहां पर टेटावर चाहता हूं और यहां माल देजेश चला जाता हूं रहे गाएंगा और यहां पर लोग के नामसे यहां पर मैंने किया लिखा असरे शेल्स जो की नंबर उसके बाद यहां हम लिखते हैं कमीशन्स तो कमीशन्स में इस पार मेना कमीशन फ्लैड में है अब इस पार मेना कमीशन यह है कि अगर कैलकुलेशन गेटे जन फुर्टी हुआ तो 60 हुआ तो 40 की हिसाब से मुझे देना है अदरवाइस नहीं देना है ठीक है तो यहां हम इस फंक्शन में आते हैं विल्ट फंक्शन के अंदर जाते हैं तो बहुत सारे फंक्शन आपको दिखेंगे इंस्पेक्शन हो गया ऐसे मैथमेटिकल्स होगे प्रोग्राम फुलो ह इसमें एक आई आई एफ का दिख रहा होगा दिखा आई एफ लॉजिकल्स कहलाता है तो मैंने यहां लिखा आई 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 एफ प्राइफ और हमने सेल ने दिया क्या दिया अगर सेल्स अगर सेल्स जो है जो एग्रेटर दैं 60 तो बरी ब्राइकेट में सेल्स मल्टिप्लाइबाइबाइब सिक्स्टी अधरवाइस जी टीक है तो दैन ओके किया और यहां पर इसको क्लोज करते हैं और इसके बाद हम लॉक के आते हैं अगर माल देजिए कि पूजा ने एटीफाइब सेल्स दिया है तो एटीफाइब का ज सब्सक्राइब सेल्स किया है तो आप देखें कमिशन जीड़ा है तो आएगा फिर सिक्स्टी से उपर है ना सिक्सी टू करेंगे तो आएगा फिर सिक्सी टू मल्टिप्लाइबाइब फॉट्टी अब कुश्चन आता है कि इसके लिए हमने क्या किया आया इसका फॉर्मले लगा अब कई बार हलाकि इसकी जरूरत मुझे हिसाफ से नहीं है लेगि कई वर क्या होता है कि क्या हम इस कैलिकुलेशन को बगए आएफ फॉर्मले से कर सकते हैं अब वार समझाया सबस्क्राइब कि इसको आएफ फॉर्मूला होते साहां काई एफ फॉर्मूला यह नहीं करना चाहां वेगिए यह एफ फॉर्मूली का ऐसा हो सकता है तो चलिए हम कर्टेंज एक बार इंट्र्यूम में मुझ्झे ऐसा पूछा गया तो हमने बोला सेल्स गेटर देन 60 सेल्स गेटर देन 60 अगर हमने किया तो क्या रिजल्ट आएगा ट्रू एंद फॉल्स माइनस ओन या माइनस ओना का कि शिटी से उपर आने पर क्या होता माइनस ओन में उसे आने पर यहां पर एक्सेस के अंदर जिसे एक्सल में होता है और फॉल्स जीरो होता है अब एक्सेस में कहा है कि आपका माइनस वान है और फॉल्स आपका जीड़ तो इज़े डिजाइन वी में आते है है तो मैंने क्या किया कि यहां पर इसको ब्राइकेट मिलिया और इस पर मल्टिप्लाइबाइब आई कि आफ यहां पे पर देखेंगे कि जो लिखेंगे तो मैंने अगर फॉट्टी फाइल लिखा यहां जीड़ आएगा और फॉट्टी फाइल जो भी मरा इमांट लिखते हैं तो क्या होता है माइनस वान फॉर टूब्ना जूर लीखोगी उसी को माइनस पर कर देगा लुट को जो कि कि कैने कि अधिक है कि अधिक कि अधिक तो अधिक करना है तो अधिक आप मुझे च्प्लिक क्या करना अधिक आप यहां पर समझे लॉजिक ओप्रेटर अगर फॉल्स हुआ तो जीरो होगा और जीरो से कोई अधिक आपने तो माइनस वान आएगा तो वन को से मल्टिप्लाइब करेगा तो उसका से अधिक है लेकिन रिजल्ट माइनस में आए तो माइनस को प्लस में कनवर्ट करने के लिए या तो अधिक एप्सूलूट का फॉम्मा लगा दें या फिर मल्टिप्लाइबाइब आई माइनस वन कर दें इससे हो जाना चीज़ सही हो गया है तो सारा मैथेमेटिक का केल है समझेंगे नहीं एक मिन मैं इसको जूम करता हूं फिर इसको समझें इसको इसको पॉट्टी से मल्टिप्लाइब यहां पर अब से इंटेक्स पर अलग है एक्सल जीशा निए कॉमा वगेना निए जी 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 ओक्यों कि ट्रंसेप्स समय में आए कि ने समय माया आपको कॉंसेप्स समय में आए चलिए अब यहां पी एक चीज़ा ऊड़ करते हैं कि मुझे इंसन्य इहां नि कालना है क्या निकालना है आई एंस इंसेंटिव के अंदर में मुझे क्या करना है कि एगर 50-to-80 हुआ तो टू देना है अदरबाइस फॉस तो इन्वन के आते हैं क्या आइंड का जहांना है क्योंकि आप लगा तो से लिए कि यहां नहीं मतलब कि अगर और और नहीं सेल्स में इस ग्रेटर दैन अब यहां पर हम नहीं लगा तो कि यहां पर देखिए और ही नहीं नहीं आएगा क्या है मैं मैंनुवली दे देते हैं तो मैनुवली मुझे नहीं लगता है कि ऐसा वर्क होगा तेकि मैं एक बार देख रहता हूं ठीक है को आप जी रुआ यहां पर 65 देता हूं तो मतलग की काम कर रहा है अब यहां पर हम इस ही इस कैलकुलेशन को आई आई इस के अंदर डाल देते हैं आई आई इस के यहां देते हैं आई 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 एफ राइक अपन अगर ऐसा हुआ तो यहां पर आना चाहिए 500 का इंसेंटिव अगर अधरबाइज यहां दाने चाहिए जीरो ठीक है और फिर इसको करते हैं क्लूज से आगया फाइवंडर तो हमने क्या किया एंड का यूज किया एंड क्या करता हम यहां पर एंड फॉर्मुले की तरह वर्क नहीं करता है यहां लखेगा ठीक है हम यहां पर डारेक्ट की एंड का सेंबल यूज करेंगे आप इस दिक्राव को तो दो या दो से जड़ा कंडिशन लगा सकते हैं यह जोगा बिट्वीन के लिए हम लगाएंगे कि वाइज से है पचास से उपर या सेल्स जह है पच असी से नीचे होने पर फाइव हंड़ेट पर आज है अंदर बाई जीड़ो आए लेकिन अगर मैं अगर बात करूं कि यहां पर एक आइन सी करता है हूँ अब आएन सी के अंदर मुझे यहां छोटी सी प्राब्लम आ गई है क्या कि मुझे मुझे मर्टिपल रिजल्ट के साथ मृल्टिपल मृल्टिशन के साथ मृल्टिपल रिजल्ट्ट से जैसे पचास और 20 में आया तो मुझे देना है 500 कंसल्टी 50 से नीचे आता है तो देना है 100 का incentive टिक है और 80 से उपर जाता है तो मुझे देना है 200 की incentive तो मैं धोरा बोला हूं 50-80 के देना है 500 का incentive 100 से नीचे जो है 100 देना है थर्ड हम वहां पे लगाते हैं जहां पे multiple conditions with single result होता है ठीक है multiple condition के साथ single result होता है तो यहां भी का करेंगे तो यहां देखिए लगाएंगे यहां देखिए हम सेल्स कि सेल्स इस ग्रेटर दैन इक्वल टू फिप्टी फिर कॉमा करेंगे मैं एक और आई आई एफ लगाऊंगा इसको नेस्टेड इफ करते हैं फिर सेल्स लेस दैन इक्वल टू एक्वल टू एक्वल तो मतलब की एटी कब चेक करेंगा जो फिप्टी से ऊपर होगा फिप्टी से नीचे होता ही ओ दूसरी इफ को कंसिडर नहीं करेंगा न यहां पर 500 और एटी चेक कर रहा है इसका मतलब 10 को फॉर सद्थी अओं फॉर मैं लेश देंटी फॉल्स देटी से जाता है कि हम यहां पर 200 अधकर के अंदर राइए ट्रू और परम इसका हो गया दो पारे और यह हो गया फॉल्स कोड़ ठीक है कि पचास से ज्यादा हुआ है नहीं अभी इसमें क्या है कि सबसे पहले पहला इस चलेगा तो दूसरे इस को फावड करें नहीं है सीदे यह 100 जाए अब दूसरा इस चलेगा दूसरा इस कब चलेगा जब पचास से उपर है अगर दूसरा इस चेक किया कि आशी से से नीचे नहीं है तो यह क्या हुआ है कि समझा है कि समझा आपको नहीं अब पर आया तो अब और आपको देखिए देखिए हम पर क्रिशन क्या लगाता है यहां पर लगाता है ना इस दिया और हमने बुला कि अगर मालेशर सेल्स को एस ले लते हैं कि इस गेटर दैन फिफ्टी तो यहां पे हमने पास दो पार्ट होगा दूसा पार्ट है थो पर पार्ट हुआ तो मुझे हनले देना है ठीक है अब टू पार्ट में मुझे करना है कि अगर असी से नीची है तो पांसो देना है तो यहां पर मैं एक और इफ लगा दिया समझें यहां पर इफ लगा दिया कि इस जो है वह अगर लेस दैन इक्वल टू पचास है असी है तो इस इस के भी तो दो पार्ट है टू पार्ट एंड फॉल्स पार्ट इसके टू पार्ट में आगे 500 और फॉल्स पार्ट में आगे तो अगर तीसरा करना है तो ऐसे यहां पर तीसरा होगा चौथा करना ऐसे चौथा होगा पर पर करना और यहां पर मैंने यहां पर इतंगी दिया और यहां परे न मैं ह हुआ नए उनदेट व्हाक्तक पर आई लिए ताट कि दियांड़न जासे तो इस रहां पर नड़िए आ यांटिव दिया 200 आगे हैं समझें कि नहीं चली समय माया चली तो यहां पर हम रिजल्ट बनाना चाहते हैं अब जिसे कि मैंने हाँ पर student name ले लिया जो कि text है और यह हो गया हमारा subject 1 जो कि number subject 2 यह भी हमारा number है और subject 3 यह भी हमारा number है अब मुझे यहां पर देना है result में condition है कि सारे subject में अगर 40 से ऊपर है तो पास देना है otherwise fail देना है तो मैंने यहां पर simple दिया कि subject 1 यहां पर subject 1 और फिर यहां पर हम देते हैं पर देते हैं and और यहां पर देते हैं subject 2 फिर वापस देते हैं and यहां देते हैं subject 3 और फिर यहां और यहां देते हैं subject 4 subject 4 राइट इसके बाद यहां पर कॉमा हम करते हैं ऐसा हुआ तो पास otherwise fail ठीक है then okay करते है और यहां से हम close करते हैं and करते हैं अब इसको हम रिजल्ट वाले सीट को अपर करते हैं अब यहां पर हम दिया पूजा subject 35 36 35 and 20 52 पास हो गया अब मैं मान लिजे 36 को हम कर देते हैं 27 खेल हो गया कि खेल हो ना कि अब इसी को थोड़ा और कॉंप्लिकेट करते हैं कि मुझे यह बताना है कि फॉस्ट जो सब्जेक्ट है उसमें कौन सा प्राइब तो यहां भी हम कैल्कुलेटर लेते हैं और इस बार यहां न लगा के जूम कर लेते हैं तो यहां हम देते हैं अब यहां पर क्या होँआ कि यहां पर हम यह नहीं लगा सकते क्या एंड यहां नहीं लगासकते तो यहां हम सब्जेक्ट वन नें देशाक्ट कि subject 1 अगर greater than equal to 30 है तो तो फिर मैं इसको copy कर लेता हूं और इसी आगे तक तो यहां पर चले subject 2 को check करें ठीक है फिर comma subject 3 को check करें फिर comma subject 4 को check करें अगर subject 4 चेक करने के बाद हम यहां पर देंगे पास और जैसे कि मैंने बताया हर इसके अदर आपका एक टू पार्फ होता है दूसरा फॉल्स पार्फ होता है तो चौथे इस जो हमने लगाया इसकी हम बात करें इसको फिला इसको नोट गर लोते हैं इसकी बात करें तो इसका यह होगया condition यह होगया हमारा true पार्फ अब यहां पर false पार्ट में मैंने दे दिया subject for faith ठीक है और हमने इस इस को close कर दिये मदद हम चौथे इस को close कर दिये अब चौथा if किसके अंदर में है तीसरे if के अंदर में है तो तीसरा if के हम देखे तो तीसरा if का एज नहीं हमारा क्या है और चौथा if की पार्ट है तो यहां पर false पार्ट देना है कि subject थी फिल फिल फिर हमने इसको close किया अब देखिए हमने तीसरा इस दे दिया मतलब तीसरा इस कम्प्लीट है अब तीसरा इस जो है दूसरे इस के अंदर में तो दूसरा इस का कि यहां पूसरा इस क्या है कि यहां पर हम फॉस पाट डालेंगे कि सब्जेक्ट टू फे ठीक है कि उसी तरह से यह हमारा अब यहां पर पहला हमारा है पहले इफ हमारा है पहले इफ चला पहले इफ में condition चेक किया condition फुल्फिल हुआ तो दूसरे इफ को देगा क्योंकि दूसरा इफ पूरा इफ पहले इफ के true पार्ट में है और false पार्ट में एस बन फेल है तो अगर 30 से उपर होगा तभी इस वाले इस टू को चेक करेगा नहीं तो सीधे इस फेल देगा सेम उसी तरह से दूसरा इफ क्या हुआ कि वह अपना logic चेक करेगा अगर logic चुरू हुआ तो क्या करेगा तीसरे subject 3 को चेक करने करे बोलेगा नहीं तो यहां पर subject 2 फेल देगा और इसी sequence को आगे के तरह बहाता जाए यहां एक ही subject करेगा तो यहां पर मालेजे 25 कर दो तो यहां एक ही subject कर देगा सबसे पहला से कोकि वो दूसरे को चेक ही नहीं कर रहा है जैसे इसको यहां पर फेल मिल गया तो हमारा तीसरा चौथा इस चली रहा है को को कि वो फॉल्स पार्ट मैं आप बोलेगे सब्सक्राइब करना है उसको फिलाल हम इंग्रोर गड़ते हैं कि समझे सब्सक्राइब तो आपको यहां पर दो चीज़ समझ में आया एक समझ में आया कि हम लॉजिकल ऑप्रेशन पर कैसे वर्क करेंगे दूसरा आपने समझा कि आई आई इस फॉर्मूला कैसे वर्क करता है आपने तीसरा चीज़ समझा कि अगर में पास मुल्टिपल कंडिशन है तो हम एंद का इस्तेमाल कैसे करेंगे और कब करेंगे लेकि जब मेरे पास कई सारे के अलग-अलग रिजॉल्ट हो तो वहां पर एंड नहीं होगा तो वहां पर हम में सब्सक्राइब के अंदर दूसरा इस कैसे डालेंगे समझें है हां इसे को डाउट तो नहीं है तो इसको कीजिए प्रैक्टिस ठीक है ना हम इस पर जो है आया इस को कॉमले को अब हम अभी दो-तीन दिन करेंगे क्योंकि फ्रॉस इंपोर्टिन पार्ट है अब देखी सकते हैं कितना कॉंप्लिकेट है आप समझ सकते हैं तो नहीं बढ़िएगा तब तक समझना मुश्किल हो जाएगा इसमें तक्रीपन दस से पंद्रह एक्जामपल अभी तो मैंने आपको तीन या चार एक्जामपल लिया है ऐसे पंद्रह एक्जामपल्स हैं जिसको करने के बाद आप आए इसको अच्छिदे से कर सकते हो ठीक है क्रीप मैं उल्डएगा एक्जामापल लिया हैे